हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं आपका होस्ट स्वर्णिम गुप्ता स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है TrendGyan. दोस्तों मैं आप सभी के लिए बहुत ही नई और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूं, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं क्रिकेट मैच की matchprediction के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि bangladesh की टीम गई है zimbabwe के टूर पे उनके साथ कुछ मैचों की सीरीज खेलने के लिए। तो हमने फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच के matchprediction के बारे में तो बात कर ली, आज बात करते हैं सेकंड टी ट्वेंटी मैच के matchprediction के बारे में। तो दोस्तों क्या आपको पता है bangladesh वर्सेस zimbabwe का जो सेकंड टी ट्वेंटी मैच है ये किस ground पे खेला जा रहा है? दोस्तों ये वही सेम ground है जिसमें फर्स्ट टी ट्वेंटी खेला गया था हरारे क्रिकेट स्पोर्ट्स क्लब की। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं ground के फैक्ट्स के साथ। इस bangladesh का जो है फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच है दोस्तों ये खेला जाएगा हरारे stadium के पिच पे। हरारे stadium की अगर आपको pitchreport की इन्फॉर्मेशन एक एक डिटेल में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उस पर लिंक हमने डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर रखा है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं उस stadium की pitchreport भी। अब बात करते हैं stadium के कुछ फैक्ट्स। ये stadium दोस्तों इसकी कैपेसिटी है जो दस हज़ार लोगों की है। इसे हम जानते हैं सैलिसबरी स्पोर्ट्स क्लब के नाम से भी। इसके दो एंड्स है, सिटी एंड और क्लब हाउस एंड। इसकी लोकेशन जो है दोस्तों हरारे zimbabwe में लोकेटेड है और ये इसमें फ्लड लाइट्स आपको देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों stadium के स्टैट्स, कौन सी टीम कौन से कितने मैच खेले गए हैं इस ground पे। अगर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करें जिस फॉर्मेट का मैच है तो उसमें अब तक उनतीस मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम अट्ठारह मैच जीती है और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ग्यारह मैच जीती है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ साठ रन का है। हाईएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बनाया था दो सौ उनतीस पे two wicket. Lowest score Zimbabwe की टीम का है निन्यानवे पे नाइन विकेट। स्कोरिंग पैटर्न अगर देखें डेढ़ सौ से कम का स्कोर इस ground पे बारह बार बना है, डेढ़ सौ से एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर पांच बार बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ उनासी के बीच का स्कोर छह बार और एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर इस ground पे छह बार देखने को मिला है। अगर ओ डी आई की बात करें वनडे इंटरनेशनल फॉर्मेट की तो वनडे इंटरनेशनल अब तक इस ground पे एक सौ सैंतीस मैच खेले गए हैं। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम छियासठ मैचेस जीती है, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम सेवेंटी मैचेस जीती है। एक मैच जो है टाई हो गया था। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर जो है दो सौ तैंतीस रन का है। हाईएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बनाया है तीन सौ पचास पे six wicket. Lowest score Zimbabwe की टीम ने बनाया थर्टी फाइव पे ऑल आउट हो गए। स्कोरिंग पैटर्न अगर देखें तो दो सौ से कम का स्कोर इस ground पे थर्टी थ्री टाइम्स बना है, दो सौ से ढाई सौ के बीच का स्कोर जो है दोस्तों फोर्टी नाइन टाइम्स बना है, ढाई सौ से दो सौ निन्यानवे के बीच का स्कोर फोर्टी थ्री टाइम्स और तीन सौ या उससे ज़्यादा का स्कोर जो है दोस्तों इस ground पे बारह बार देखने को मिला है। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड इन्फॉर्मेशन क्या रही है। टेस्ट की अगर बात करें तो टेस्ट फॉर्मेट में दोनों टीम्स के बीच में सत्रह मैच खेले गए हैं। फर्स्ट bangladesh सात मैच जीती है, सात मैच जो है zimbabwe जीती है। बाकी के जो तीन मैच थे वो ड्रॉ रहे हैं। bangladesh का विनिंग परसेंटेज इकतालीस पॉइंट एक आठ है, सेम zimbabwe का इकतालीस पॉइंट एक आठ परसेंटेज है टेस्ट में जीतने का। ओ डी आई फॉर्मेट की बात करें दोनों टीम्स के बीच में ओ डी आई में अब तक अठहत्तर मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से पचास मैच जो है bangladesh जीत चुकी है और अट्ठाईस मैच जो है zimbabwe की टीम जीती है। अगर विनिंग परसेंटेज की बात करें तो bangladesh का winning percentage sixty four point one zero है और zimbabwe का विनिंग परसेंटेज है thirty five point eight nine. T twenty international की बात करें, अब तक सोलह मैच खेले जा चुके हैं दोनों ही टीम्स के बीच में, जिसमें से bangladesh जो है ग्यारह मैचेस जीत रखी है और zimbabwe जो है पाँच मैच जीती है। विनिंग परसेंटेज bangladesh का है sixty eight point seven five और zimbabwe का है thirty one point two five percent का। अब बात करते हैं दोस्तों इस stadium की pitchreport के बारे में कि पिच कैसे होने वाली है, किसके ज़्यादा फेवर में रहने वाली है। दोस्तों इस stadium की जो पिच है बेसिकली आपको उस पिच पे आपको ग्रीन पैचेस देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से पेस बॉलर्स पे फास्ट बॉलर को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। stadium की पिच जो है बॉलिंग पिच रहेगी, क्योंकि इस पर फास्ट बॉलर्स की जो बॉल जो है बहुत ज़्यादा स्विंग देख करने को मिले दिखेगी और स्पेशली जो स्विंग कराते हैं अपनी बॉल इनसाइड और आउटसाइड स्विंग, उनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। अब बात करते हैं दोस्तों वेदर रिपोर्ट क्या होने वाली है कि जैसा कि ये आपको हल्का सा क्लाउडी वेदर देखने को मिल सकता है और हल्की हवा चलने की आश, आशा है कि मैच के डे पे आपको हवा भी देखने को मिलेगी। दस परसेंट जो है प्रेसिपिटेशन के चांसेस रहेंगे। चांसेस ऑफ रेन जो है वो बिल्कुल ही ना के बराबर है, बारिश की संभावना बिल्कुल ही नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों ही टीम्स की प्लेइंग इलेवन, दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन क्या रहती है। bangladesh की टीम अगर देखें तो उसमें रहेंगे तमीम इकबाल इनके कैप्टन, नाजमुल हुसैन शांटो, महमदुल्लाह, मोसदिक हुसैन, मेहदी हसन, लिटन दास, अनामुल हक, मुस्तफिजुर रहमान, तस्कीन अहमद, शरीफुल इस्लाम और ताइजुल इस्लाम। ये थी bangladesh की। अगर हम zimbabwe की टीम की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो उसमें रहेंगे Craig Ervine, Hamilton Masakadza, Sikandar Raza, Sean Williams, Timycen Maruma, Elton Chigumbura, Brendan Taylor, Peter Moor, Donald Tiripano, Kyle Jarvis और टेंडाई चटारा। ये थी zimbabwe टीम की प्लेइंग इलेवन। अगर ड्रीम इलेवन में फैंटेसी प्लेयर्स आपको पिक करने हैं, कौन से बैट्समैन कौन से बॉलर्स आपको लेना अपनी ड्रीम इलेवन टीम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, तो मैं बताता हूँ। bangladesh की टीम से आप ले सकते हैं उनके कैप्टन तमीम इकबाल को। अठहत्तर मैचेस में one thousand seven hundred fifty eight run है, एवरेज जो है ट्वेंटी फोर पॉइंट एट की है, स्ट्राइक रेट जो है one hundred seventeen point two का है। उसके बाद आप ले सकते हैं लिटन दास को, इन्होंने अड़तालीस मैचेस में नौ सौ सत्रह रन बनाए हैं, एवरेज नाइनटीन पॉइंट नाइन थ्री की है, स्ट्राइक रेट एक सौ तेईस पॉइंट चार दो का है। zimbabwe की टीम से आप ले सकते हैं क्रेग एरविन को, छियालीस मैचेस में नौ सौ चौहत्तर रन हैं इनके, एवरेज तेईस पॉइंट एक नौ की है, स्ट्राइक रेट एक सौ आठ पॉइंट तीन का है। उसके बाद आप ले सकते हैं हैमिल्टन को, जिन्होंने पैंसठ मैचेस में सोलह सौ रन बनाए हैं, एवरेज पच्चीस पॉइंट चार की है, स्ट्राइक रेट एक सौ सोलह पॉइंट तीन का है। अब बात करते हैं दोस्तों बॉलर्स की, कौन से बॉलर्स आपको लेने चाहिए। बॉलर्स में आप ले सकते हैं bangladesh की टीम से मुस्तफिजुर रहमान को, तिरसठ मैचेस में तिरासी विकेट्स अपने नाम किए हैं, इकोनॉमी सात पॉइंट पाँच आठ की है। उसके बाद आप ले सकते हैं शरीफुल इस्लाम को, उन्नीस मैचेस में पच्चीस विकेट्स अपने नाम किए हैं, इकोनॉमी सात पॉइंट चार पाँच की है।
zimbabwe की टीम से आप ले सकते हैं डोनाल्ड ट्रिपानो को, तेईस मैचेस में सोलह विकेट्स अपने नाम किया, इकोनॉमी आठ पॉइंट आठ की है। फिर ले सकते हैं आप काइल जार्विस को, इक्कीस मैचेस में छब्बीस विकेट्स अपने नाम किया, इकोनॉमी आठ पॉइंट नौ दो की है। अब बात करते हैं दोस्तों इस stadium के हाईएस्ट रिकॉर्ड्स के बारे में। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अब तक इस ground पे कितने हाईएस्ट रिकॉर्ड्स बने हैं। अगर देखें हाईएस्ट रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बनाया था दो सौ उनतीस पे टू विकेट zimbabwe के खिलाफ दो हज़ार अठारह में। उसके बाद पाकिस्तान की टीम का है एक सौ अट्ठानवे पे फोर विकेट zimbabwe के खिलाफ दो हज़ार ग्यारह में। फिर न्यूजीलैंड की टीम ने बनाया था एक सौ अट्ठानवे पे फाइव विकेट zimbabwe के खिलाफ दो हज़ार पंद्रह में। उसके बाद के जो रिकॉर्ड्स है दोस्तों वो है Bangladesh, Pakistan, Zimbabwe, New Zealand, Pakistan, Australia, Pakistan. ये थे इस ground पर बनने वाले top ten highest scoring matches के रिकॉर्ड टी ट्वेंटी फॉर्मेट के। अगर टॉस फैक्टर की बात करते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि pitchreport जो है बॉलिंग पिच है, तो इस पे बेसिकली कोई भी कैप्टन अगर कोई से भी फॉर्मेट में टॉस जीतता है तो वो जो है फर्स्ट बॉलिंग ही चूज करेगा और आपको प्रेसिपिटेशन के चांसेस दस परसेंट देखने को मिले तो इसकी वजह से आपको ड्यू फैक्टर भी देखने को मिलेगा, ह्यूमिडिटी के चांसेस भी रहेंगे, जिसकी वजह से सेकंड इनिंग में बॉल करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम यहाँ पे ज़्यादा मैचेस जीती है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के फॉर्मेट में। तो वेदर रिपोर्ट के अनुसार अगर देखा जाए तो कैप्टन जो है कोई भी कैप्टन टॉस जीतता है तो पहले बॉलिंग ही चूज करेगा, टी ट्वेंटी फॉर्मेट हो चाहे ओ डी आई फॉर्मेट हो, इस ground पे पहले बॉलिंग ही चूज करता है। तो दोस्तों ये थी इस मैच की match prediction, Zimbabwe versus Bangladesh के first T twenty international match की matchprediction. अगर आपको stadium की एक एक और डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए आप जाके देख सकते हैं, हमारे डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक प्रोवाइड किया है stadium की pitchreport का, आप वो देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट में बताएं हमें आपको क्या इन्फॉर्मेशन की नीड है, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि बेल आइकन से आपको नेक्स्ट वीडियो की अपडेट मिलने वाली है। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। अलविदा दोस्तों।